नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन में तरक्की करना चाहता है और तरक्की का सीधा सा संबंध आपकी आर्थिक तरक्की से ही जोड़कर देखा जाता है। मित्रों, प्राचीन काल से ही अर्थ यानी धन का बहुत महत्व मानव जीवन पर रहा है। आप किसी भी धार्मिक कथा को देख लें, हर एक कथा दो बातों पर ही समाप्त होती है। पहली तो यह कि साधक ने आध्यात्मिक उन्नति करी और भगवान के धाम का अधिकारी हुआ, और दूसरी यह कि साधक को धन धान्य व सुख की प्राप्ति हुई। दोस्तों, इसी कड़ी में माता लक्ष्मी जो धन की देवी हैं, उनका महत्व बढ़ जाता है, क्योंकि बिना धन के किसी का गुजारा नहीं हो सकता, ये तो आप जानते ही हैं। लेकिन जीवन में धन का होना एक सौभाग्य का प्रतीक होता है, शक्ति और वैभव का भी प्रतीक होता है। धन की आवक को बनाए रखना स्वयं में एक चुनौती जैसा है। जैसा कि शास्त्रों में कहा ही गया है कि लक्ष्मी चंचला स्वभाव होती हैं, अतः अपने स्वभाव के कारण वह आपको छोड़कर अन्यत्र भी जा सकती हैं। इसलिए लक्ष्मी को स्थिर रखना बहुत आवश्यक होता है। माता लक्ष्मी भगवान विष्णु की पत्नी है। माँ लक्ष्मी को श्री भी कहते हैं। इन्हीं श्री लक्ष्मी को षोडशी, श्री विद्या, ललिता, राजराजेश्वरी, कमला आदि नामों से भी जाना जाता है। इसके अलावा इनके विभिन्न रूपों में इनका रूप धन लक्ष्मी, vaibhav laxmi, गज लक्ष्मी, आदि लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी, धैर्य लक्ष्मी और सनातन लक्ष्मी भी हैं। पुराणों और शास्त्रों के अनुसार माँ लक्ष्मी सदैव वर देने के लिए तत्पर रहती हैं। ऐश्वर्य, धन, संपदा, पद, जो कुछ भी साधक मांगता है माँ उसे अवश्य ही प्रदान करती हैं। तो आइए मित्रों, आपको बताते हैं कि माता लक्ष्मी को सहज प्रसन्न करने का सबसे आसान मंत्र क्या है, जिस मंत्र के जपने से धन की प्राप्ति और धन की निरंतरता बनी रहती है। यह मंत्र है ओम ह्रीं त्रीं हुम फट। एक बार फिर से आपके लिए मंत्र को दोहरा देता हूं, ओम ह्रीं त्रीं हुम फट। इस मंत्र का एक सौ आठ बार यदि प्रतिदिन जप करें तो लक्ष्मी स्थिर होती हैं। दीपावली के दिन एक हज़ार आठ बार इस मंत्र का जप करना ना भूलिएगा। दोस्तों, यह मंत्र स्वयं में बहुत ही शक्तिशाली है। लक्ष्मी को स्थिर करने और लक्ष्मी का वास घर में बनाए रखने के लिए यह मंत्र बहुत ही प्रभावशाली माना गया है। दोस्तों, इस मंत्र को एक सौ आठ बार नित्य जप करना चाहिए। इस मंत्र के जप से मां लक्ष्मी स्थिर होती हैं और घर में सदा निवास करती हैं। दीपावली का दिन माता लक्ष्मी के लिए विशेष पूजन का दिन माना गया है, इसलिए दीपावली वाले दिन इस मंत्र को एक हज़ार आठ बार अवश्य ही जप करें। तो दोस्तों, इस मंत्र को अपने जीवन में उतारिए। प्रतिदिन लक्ष्मी माता के इस मंत्र को, इस लघु मंत्र को एक सौ आठ बार जप करिए और अपने जीवन को परिवर्तित होते हुए देखिए। आप अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।